नमस्कार फ्रेंड्स, मेरे channel homeopathy and health with doctor Anshu में एक बार फिर आपका स्वागत है। किडनी किडनी वाइटल ऑर्गन है जो कि हमारी बॉडी के सारे टॉक्सिक प्रोडक्ट्स या वो प्रोडक्ट्स जो कि अनवांटेड होते हैं, जो कि हमारी बॉडी में अगर रह जाएं तो वो पॉइजन का काम करते हैं, उनको रिमूव करने का काम करती हैं। लेकिन अगर किडनी में कुछ प्रॉब्लम्स हो जाए और उन्हें अनदेखा कर दिया जाए तो हमारी किडनी acute renalfailure की तरफ बढ़ सकती हैं, जो कि एक रिनल इमरजेंसी हो जाती है। आज डिस्कस करेंगे acute renalfailure के बारे में, वो रिनल फेलियर जो एकदम से होता है। ये वो कंडीशन होती है जिसमें किडनी एकदम से जो यूरिन का आउटपुट है, नॉर्मल आउटपुट है, उसको मेंटेन नहीं कर पाती है और वो कम हो जाता है। नॉर्मली हम 800 से ढाई हज़ार एम एल यूरिन 24 आवर्स में एक्सक्रीट करते हैं, इतना यूरिन हमारी बॉडी से निकल जाता है। लेकिन जब इतना यूरिन हमारी बॉडी से या हमारी किडनी एक्सक्रीट नहीं कर पाती हैं, उस कंडीशन को हम acute renalfailure बोलते हैं। Homeopathy में इसकी रोकथाम का और इसकी प्रॉपर ट्रीटमेंट है। चाहे एन्यूरिया हो या ओलिगूरिया हो, दोनों ही कंडीशन में Homeopathy बहुत अच्छा वर्क करती है। एन्यूरिया वो कंडीशन होती है जिसमें यूरिन आउटपुट 100 एम एल या फिर 100 एम एल से भी कम चला जाता है, उसको हम एनूरिया बोलेंगे। ओलिगूरिया वो कंडीशन होती है जिसमें यूरिन का आउटपुट मोर देन 100 एम एल होता है बट लेस देन 500 एम एल होता है, और ये दोनों ही कंडीशन जो होती हैं नॉर्मल नहीं होती हैं और ये कहीं ना कहीं एक रिस्क पैदा करती हैं हमारी बॉडी में। बहुत सारे कुछ प्रिकॉशंस बताए जाते हैं जो रिनल फेलियर के केस में हमें लेने चाहिए। सॉल्ट इनटेक हमें कम करना चाहिए और प्रोटीन इनटेक भी हमें अपना कम कर देना चाहिए। होम्योपैथिक ट्रीटमेंट, अगर आप होम्योपैथिक ट्रीटमेंट लेते हैं तो आपको कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है और वो वर्क भी बहुत अच्छा करती हैं अगर आप किसी क्वालिफाइड होम्योपैथ से ही लें, खुद अपनी सेल्फ स्टडी से ट्रीटमेंट ना करें, क्योंकि ये एक वाइटल ऑर्गन है और एग्रावेशन हो सकता है या फिर कुछ साइड इफ़ेक्ट भी आपको गलत मेडिकेशन की वजह से हो सकते हैं। एक बहुत ही अच्छा फॉर्मूला जो कि acute renalfailure या एक्यूट किडनी फेलियर में काम करता है वो है pareira 30, Apis 200, plumbum 30। ये तीनों मेडिसिन्स ध्यान से सुने। पेरेरा और plumbum 30 और Apis 200 ये तीनों मेडिसिन्स लेनी है। परेरा और plumbum को एक साथ मिला लेंगे। इनमें से दो दो बूंदे, दोनों मेडिसिन में से दो दो बूंदे दिन में तीन बार हल्के गर्म पानी में लेंगे और एपिस की दो बूंदे दिन में दो बार लेंगे। इससे आपकी जो लक्षण है, सिम्टम्स हैं एक्यूट रेनियल renalfailure के, उनमें भी आपको आराम मिलेगा और आप की जो ये फेलियर है रिवर्स हो जाएगा और आप ठीक हो जाएंगे। एक और सिचुएशन, अगर acute renalfailure में पेशेंट को ब्लड के साथ यूरिन आ रहा है, मतलब यूरिन के साथ ब्लड भी जा रहा है, तो उसके लिए मेडिसिन अलग से होती है, that is argentum nitricum 30। इसकी भी आप दो दो बूंदे दिन में तीन बार हल्के गर्म पानी में लेंगे। अगर आप प्रोटीन, नमक और पानी का कंजम्पशन बैलेंस्ड करेंगे और आप ये दवाई लेंगे तो आपको 100% acute renalfailure reverse करने में हेल्प मिलेगी और आप जल्दी ही हेल्दी होंगे। मेरे साथ बने रहने के लिए शुक्रिया। और अधिक जानकारी अगर आप चाहते हैं, मेरे साथ जुड़ा रहना चाहते हैं, तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और किसी इन्फॉर्मेशन के लिए मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। For further details visit our website homeoblessings.com. Thank you.